असलाम अलेकूम आज हम यहां पर लेट का टास्क करेंगे इसके लिए जो हम बुक फालू कर रहे हैं वह विर्चुल मशीनिंग की बुक है मैंने इस फोल्डर में रखी भी हुई है बुक का नाम है विर्चुल मैनिफेक्ट्रिंग बर यह आप लोगों की बुक है कंप़्ूटर इस फिर्णी Essay के लिए सबसे पहले हम बुक फिस बनाएंगे जिसको हमने जिसकी हमने मशीनिंग करने एं यूजिंगC लीट यह इ YEAR लह वरक पीज बन आते हैं हम इनमीटर कूल स्लेट करते सबसे पहले हम लोग इसको राइट प्लेन में केचिंग कर लेते हैं राइट प्लेन में हम ने की सकेचिंग करते हैं गी डाइमेंशन हम इसकी 50 रख लेते हैं यह दिमेंशन इसकी 30 ठीक है यह दिमेंशन भी उसी के मताबिक ही है और यहां पे हम लोग अभी इस दिमेंशन कम थोड़ा सा यहां से कटाफ करेंगे यह दिमेंशन हमारे पास 100 की दिमेंशन है यह वाली यह दिमेंशन हम लोग 100 की रख लेते हैं और इसको हम यहां से 10 कर लेते हैं और इस सेगमेंट को हम यहां से दिलीट कर देते हैं बाकी सेगमेंट को हम क्लोस कर देते हैं यहां से ताक कि हमारे पास complete sketch बंग है और center के लिए हमें center line draw कर देते है ठीक हो गया, इसको हम revolve कर लेते हैं ठीक है, तो यह revolve करने के बाद यह वो work piece है जो हम लोगों ने जो है CNC late पे हमने complete करना है इस dimension को हम थोड़ा सा modify कर लेते है 10 की जगा हम यहां पे 20 कर देते है 10 की जगा हम यहां पे 20 कर देते है ताकि कुछ बेतर लगे हम इसको ok कर देते है तो यह हमारे पर required work piece है जो हमने manufacture करना है using CNC late इसको हम save कर लेते हैं desktop पे desktop पे हम इसको work piece 1 के नाम से save कर लेते है इसको हम यहां से close कर लेते है और अब हम यहां से machining टाइब में जाते है यहां से mm को हम select करते है अब आपको सारे steps clear है सबसे पहले जो है आप यहां से अपने tree filter zone कर लिया करें ताकि आपने किसी body को surprise करना हो तो हमारे लिए यहां से easy हो जाए फर्स टेप किया है reference model reference model में हमने assemble करना है work piece को work piece को हम यहां पे call करेंगे open करके इसको हम default पे assemble कर लेंगे ठीक है तो यह work piece assemble हो गया इसके बाद next step आपको पता है कि work piece पे हमने automatic stock add करना होता है क्योंकि मारे पास यह work piece जो है cylindrical है तो हम stock को cylindrical यहां से स्टॉक हमने यहां से cylindrical select कर लिया इसके बाद जो है इसकी dimension हम चेंज करते हैं थोड़ी सी की diameter जो है यह total यह 100 का है तो जो नीशे stock material होगा वह थोड़ा सा इससे बढ़ा होना चाहिए तो हम लोग इसको 110 सेलेक्ट कर लेते हैं और जो length है टोटल जो है हमें थोड़ी सी बड़ी रखनी पड़ेगी कुछ work piece का जो पार्ट है वो हमें चक के अंदर इसको ग्रिप करने के लिए भी चाहिए होगा तो इसको हम तकरीबन 150 कर देते हैं ठीक है तो यह हमारे पास जो है initial stock material है जिसे हमने required work piece को achieve करना है इसे मोके कर लेते हैं इसके बाद आपको पता है कि next step होता है coordinate system जा करना coordinate system के लिए जो है हम इस वाली surface को जहां से machining स्टार्ट करना है इसको select कर लेते हैं और control के साथ हम बाकी के दो planes को select कर लेते हैं ठीक है यहां से मैं स्प्रिंट को select कर लिया अब मैं इसकी बाकी orientation को change करना है अभी यह आपका x में यह आ रही है यहां पे x की जगा पे हमारे पास z होना चाहिए तो x को हम यहां पे z से x को हम यहां पे z स्वैप कर देंगे और z जो है हमारे पास away positive होगा और into the word piece वो negative होगा इसी तरह हमारे पास यह x की direction सही नहीं आ रही इस direction में हमारे पास x होना चाहिए तो y की जगा हम यहां पर y की जगा पे हम यहां पे इसको x कर देते तो y की जगा पे y अभी भी मारा सही सेलेक्ट नहीं हुआ इसको दोबारा x की जगा पे दोबारा हम लोग वाइब करते हैं और यहां से इसको flip करते हैं तो अब मारी यह direction जो है यह machine की साथ align कर गया हमारा coordinate system z जो होता है away work piece जो होता है positive होता है into the work piece negative होता है इस तरह जो है x away positive होता है और into the work piece हमारे पास वो negative होता है इसको हम okay कर लेते हैं इसके बाद next चीज़ आपको पता है work center slate करना होता है work center हमारे पास late है इसको यहां से हम ओके कर देते हैं इसके बाद नेक्स तब आपको पता है operations पर जाना होता है operation पर जाते है यहां से हम इसकी coordinate system अपना slide कर लेते हैं ठीक है यहां से हम इसको okay कर देते हैं cutting tool slide करना है हम लोग ने cutting tool में हम लोग ने turning करनी है पाकि सारी उनुट्स हम भी डिफॉल्ल पर रखते हैं और यहां से हम इसको अप्लाई कर देते हैं इसके बाद नेक्स्ट टैप जो हैं हमने कृटिंट बिडिफाइन कर लिया हम ने जाना है तerson के अंदर इधार तो टर्न के अंदर जाके पहले हमने तerson की प्रोफाइल करना ह जाते हैं, टन परफाइल में जाते हैं हम लोग जो हैं यहां से स्केच में जाते हैं, क्योंकि हम लोग ने यहां पर स्केच ट्रॉगर ना है, इसके लिए हम इस वाली सर्फेस को, इस पहले हम यहां पर जो है कोडिने इस्टॉपना स्लेट करते हैं, फिर हम यहां से स्केच के सद़ने नैकर दिया को दिए उसके प्रेश यहां पर पर धिन दूझ अब कि यहां सद़ाइब बॉत कर लिया इसके बाद हम लोगें लोगेने शहाँ प्रोज़ूर्चक्र करना Life यह हमारे पास याई लाइन है कि हमारे पास जो यह वालिना जांए इन इस प्राजिक्क कर लिया और बाकी को जो इन लाइन से प्रभाइन कर देते हैं थीकि तो हम लिया पर जो है, यह अतना कर लिए हमारे पास तारा limb कर लिए यहार मुऩ यहार मारे Mesh उपरेशन यहार मज होगा है START 들어오ंग होगा, और यहां से हमारे पास एंडिक होगा, जांचे से स्टार्ट है तो यह मारे पास start point है, end point हा रहा है, इसको हम यहां से change भी कर सकते हैं, कि मशिनिंग operation यहां से start हो, और यहां पे end हो जाए, यहां जे हम इसको OK करते हैं, इसके बाद हम done profile दे दिया, अब हम area turning में जाएंगे, area turning में जाके हम इस tool को select कर लेते हैं, cutting parameters जो हमारी machine पे है, 20 mm पर सा step depth जो है, हम इसके अंदर 2 का, 2 का रख लेते हैं, spindle speed जो है, हमने 2000 तक ही रख सकते हैं, 2000 से 1000 के बीच में, बाकी सारे parameters जो है, हम इसको default पर रख लेते हैं, ठीक है, तो यहां पे हम लोगों ने अभी अपने area turning option को define कर दिया, अब हम manufacturing में जाते हैं, यहां से, play path में जाते हैं, play path में जाके हम simulation को run करते हैं, ठीक है, तो यह हमारे पास जो है, तो हम slow mode में चलाते हैं इसको, ठीक है, इसके बाद इसी की हम material mode simulation चेक कर लेते हैं, material mode simulation में हम जाते हैं, यहां से tool path के साथ जो है, tool path को हम trace कर देते हैं, इसके बाद यहां से हम इसको slide कर लेते हैं, इसको हम यहां से run कर लेते हैं, अगर हम चाहते हैं कि यहां से हमें complete operation होता वह नज़र आए, तो उसके लिए हम CL data को भी यहां से, देख सकते हैं कि अब कौन से line execute हो रही है, आद आए, तो यहां से नहीं कौन से बाद वहां से वाद ना आए, तो आए, तो यहां से में इसको, क्रोज कर लेते हैं, इसके बाद next नहीं बाद ने बाद आए, सबस्क्राइब को पता है कि सेवा CL अख करना होता है यहां से हम जाते हैं सेवा CL करलेते हैं। ऑपरेशion बटाइः आपरेशन बन के इंदर फाइल पर जाते हैं पर इसको नहीं कम्प्यूट क्ल फाइल ईक्राइल करना हुद अब इसके बाद क्या है कि हम लोगा यूनेक्स कों सब्सक्राइब करेंगे इसको यहां से हमारे पर कोई वार्निंग स्लेक्ट शो नहीं हुई है टैप फाइल जो है हमारे पास सेक्सफुली करियेट होगी है इस एक बार दोबारा दिखा देता हूं मैं आपको करके की सील फाइल फाइल हम लोगा है कि और यहां से तक फ़ाइल करिया के और हमने प्रोस्ताइब और तक पहला टास्ट जो है कमप्लीट होगे जिसके अंदर हम लोगाने टर्निंग ऑपरेशन किया यूजिंग से लेट उचिन झाल झाल झाल